बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इस ऑरेंज केक की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाले हैं। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बन के तैयार हो जाता है। देख सकते हैं आप कि कितना सॉफ्ट बना है ये और बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी भी है।
आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। चाय के साथ ये केक बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए देख लेते हैं इसे किस तरह से बनाना है। हमने यहाँ पर दो ऑरेंज लिए हैं। अब यहाँ पर हमें ये ऑरेंज का छिलका ऐसे खींच लेना है।
और सिर्फ छिलका ही लें, इसका जो वाइट पार्ट होता है वो नहीं लेना है। वन टेबल स्पून हमें ये खींच लेना है। अब दो ऑरेंज को ऐसे कट कर लें और इसका रस निकाल लें, जूस निकाल लेना है दोनों का भी और इसे छान लेना है।
ये ऑरेंज जूस को छान कर ऐसे साइड में रख देना है। अब एक बाउल में हम तीन अंडे लेंगे। डेढ़ कप शुगर मैंने यहाँ पर शक्कर को मिक्सर ग्राइंडर में डालकर पीस लिया है। डेढ़ कप शक्कर इसमें शामिल कर लेना है। अब इसे अंडों के साथ मिक्स करना है, ऐसे बीट कर लेना है। चार से पाँच मिनट इसे अच्छे से बीट करना है। ये देखिए इसे। अब इसमें मैदे को छान लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ कप मैदा लिया है, थोड़ा थोड़ा करके छान लीजिए। डेढ़ कप शक्कर और डेढ़ कप मैदा इसमें शामिल करना है। ये देखिए अब इसे भी हमें छान लेना है।
हल्के हाथों से हमें स्पैचुला से ये मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पर हमने जो ऑरेंज जूस बना के रखा था एक कप वो शामिल कर लेते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर हमने वन फोर्थ कप ऑयल लिया है, वो इसमें शामिल कर लेते हैं। घी का इस्तेमाल इसमें नहीं करना है, नहीं तो ये बहुत चिपचिपा हो जाएगा। वन टीस्पून अब इसमें मैं बेकिंग पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ, बेकिंग सोडा नहीं, बेकिंग पाउडर इसमें इस्तेमाल कर लेना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। हल्के हाथों से इसे मिक्स कर लीजिए और एक फ्लफ़ी बैटर बना लेना है। अब इसमें हम थोड़ा सा दूध शामिल करेंगे। यहाँ पर फोर टेबल स्पून दूध मैंने इसमें शामिल कर लिया है। अब इसमें जो ज़िस्ट हमने बना कर रखा था, खिस के रखा था, ये ऑरेंज ज़िस्ट इसमें शामिल कर लेते हैं और इसे मिक्स कर लेते हैं। हमें इसमें कोई भी एसेंस डालने की ज़रूरत नहीं है, ये इससे ही बहुत ज़्यादा टेस्ट आ जाता है। अब यहाँ पर मैं ऑरेंज फूड कलर इस्तेमाल कर रही हूँ। अब आपके पास अगर लिक्विड ही फूड कलर है तो वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पर पाउडर फूड कलर का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए इस तरह से लम्स फ्री बैटर बना लेना है और एक मोल्ड लेंगे, उसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और बटर पेपर लगा लेते हैं। बटर पेपर लगाने से केक जलेगा नहीं। अब यहाँ पर हम गैस को फुल फ्लेम पे रख के एक पतीला रख देंगे। पतीले को हमें अच्छे से 10 मिनट के लिए प्री हीट करना है। तो अब इसमें एक स्टैंड लगा लेंगे।
अब इसे ढक कर हमें 10 मिनट प्रीहीट करने के लिए रख देना।
ये केक का मोल्ड लेंगे, उसमें ये शामिल कर लेते हैं।
ये शामिल करने के बाद इसे ऐसे टैप कर लेना है। 10 मिनट हो गए हैं, इसे प्लेट हटा लेनी है और ये जो हमने बैटर बना के रखा है केक का, ये इसमें रख देते हैं।
अब इसे ढक कर 30 से 40 मिनट के लिए बेक होने के लिए रख देते हैं। अब इसे लो फ्लेम पे रख देना है 30 से 40 मिनट के लिए। 30 मिनट के बाद आप इसे एक स्टिक से चेक कर सकते हैं। अगर स्टिक सूखी रहेगी तो ये केक बन के तैयार हो गया है। अगर थोड़ी सी स्टिक गीली निकल कर आ गई है तो आप देख सकते हैं, अगर थोड़ी गीली हो तो आप इसे फिर से 10 मिनट के लिए रख दीजिए। मैंने यहाँ पर पूरा इसे 50 मिनट के लिए रख दिया था, जब जाके ये केक इतना अच्छा बन के तैयार हुआ है। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं। अब इसे निकाल कर हमें अच्छे से ठंडा कर लेना है। ठंडा होने के बाद ही आप इसे कट कर लीजिए, नहीं तो अगर गर्म में कट करेंगे तो ये टूट भी सकता है। अब इसे साइड से ऐसे छुरी या कांटे से थोड़ा सा खोल लेना है और इसे निकाल लेना है। बटर पेपर हटा लीजिए। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट और स्पंजी बन के तैयार हुआ है।
आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ज़्यादा टेस्टी था ये ऑरेंज केक। बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, चाय के साथ बच्चों को दे सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। दुआओं में याद रखिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।